दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं एक William Blake की एक छोटी सी बहुत ही खूबसूरत पोएम को डिस्कस करूंगा, द लिटिल ब्लैक बॉय। ये पोएम आपको बहुत कुछ सिखा जाएगी दोस्तों, मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं, शुरू करते हैं। ये पोएम William Blake के एक कलेक्शन songs of Innocence में पब्लिश हुई थी और इस पोएम को एक निग्रो बच्चे के पॉइंट ऑफ व्यू से सुनाया गया है। और इस पोएम में इक्वालिटी की बात की गई है कि काले गोरे सब बराबर हैं भगवान के लिए। उस वक्त ना इस टाइप की बात करना पागलपन माना जाता था। एक रुडयार्ड किपलिंग थे जिन्होंने वाइट मैन्स बर्डन नाम की थ्योरी दी थी, और एक William Blake. William Blake जैसे लोगों को तो पागल ही कहा जाता था क्योंकि ये अपने टाइम से एडवांस सोचते थे। इनको जीते जी इग्नोर किया गया, लेकिन जब ज़माना समझदार हुआ तो समझ में आया कि पागल वो नहीं था, पागल तो हम थे। इनकी पोएम्स को पढ़ पढ़ के समझ में आया कि एक पावरफुल मैसेज होता था इनकी हर पोएम के अंदर। जैसे इस पोएम की पहली लाइन बोलती है, एक ब्लैक बच्चा है, निग्रो बच्चा, वो बोलता है my mother bore me in the southern wild. Southern wild का मतलब अफ्रीका में। मेरी माँ ने मुझे अफ्रीका में जन्म दिया। एंड I am black, इसलिए मेरी स्किन ब्लैक है, मैं काला हूँ। लेकिन मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ, but oh my soul is white, कि मेरी आत्मा जो है वो सफ़ेद है। White as an angel is the English child. जैसे एक वाइट बच्चा होता है वो एंजल की तरह वाइट होता है, उसकी तरह। बट I am black, लेकिन मैं काला हूँ, as a bereaved of light. Bereaved का मतलब वंचित रखा गया। मैं ब्लैक हूँ तो लगता है जैसे मुझे लाइट से दूर रखा गया, वंचित रखा गया। लेकिन मुझे याद है, my mother taught me underneath a tree and sitting down before the heat of the day. She took me on her lap and kissed me and pointing to east and began to say. लेकिन मुझे याद है मेरी माँ ने मुझे क्या सिखाया था कि एक सुबह जब मैं और मेरी माँ सूरज के गर्म होने से पहले पेड़ के नीचे बैठे हुए थे, एक पेड़ के नीचे, और मैं अपनी माँ की गोद में बैठा हुआ था, मेरी माँ ने मुझे किस किया और ईस्ट की तरफ यानी उगते सूरज की तरफ इशारा करते हुए वो बोली कि लुक, देखो, look on the rising sun, there God does live and gives his light and gives his heat away, and flowers and trees and beast and man receive comfort in morning joy in the noon day. मेरी माँ ने सूरज की तरफ इशारा करते हुए कहा कि देखो वहाँ गॉड रहते हैं। उगते सूरज की तरफ इशारा करते हुए बोली कि वहाँ गॉड रहते हैं, वो हमें भी रोशनी और गर्मी देते हैं। दुनिया के सारे जिंदा लोग उस गॉड की एनर्जी का फ़ायदा उठाते हैं, चाहे फ्लावर्स हों, पेड़ पौधे, जानवर, इंसान, सब सब सुबह से शाम तक गॉड की एनर्जी का फ़ायदा लेते हैं। गॉड ने हमें सब कुछ दिया है। And we are put on the earth a little space that we may learn to bear the beams of love. And these black bodies and sunburnt face is but a cloud and like a shady grove. तो गॉड ने हमें सब कुछ दिया है और इस अर्थ पर भेजकर हमें एक छोटा सा खुद का स्पेस भी दिया है ताकि हम आराम से रहें और गॉड की दिए, गॉड के दिए हुए गिफ्ट्स और उनके प्यार का मज़ा ले सकें। मेरी माँ ये सब मुझे बताती थी कि जहाँ तक बात है हमारी ब्लैक बॉडीज़ और ब्लैक फेसेस की, तो ये तो बादलों की तरह हैं, क्लाउड्स की तरह हैं।
पेड़ की परछाई की तरह हैं। और जैसे ही हमारी सोल्स, हमारी आत्मा एक बार ये गर्मी झेलने लायक हो जाएगी, गॉड भी उन आत्माओं को, हमारी आत्माओं को अपने पास बुलवा लेंगे, क्योंकि उस वक्त हमारी आत्माओं को हमारे शरीर की ज़रूरत नहीं होगी, इन बॉडीज़ की ज़रूरत नहीं होगी। गॉड हमारी सोल्स को इशारा करके कहेंगे कि अब इस परछाई से बाहर आ जाओ, गॉड हम सबको अपने टेंट में बुलवा लेंगे, जैसे हमारी सोल्स छोटे-छोटे बकरी के बच्चे हों, उस तरह से। ये चीज़ मेरी माँ ने मुझे बताई थी और यही चीज़ मैं इस अंग्रेज़ गोरे बच्चे को पास कर रहा हूँ, बता रहा हूँ कि जब वो यानी अंग्रेज़ बच्चा और मैं दोनों इन शरीरों से आज़ाद हो जाएंगे, मैं अपनी ब्लैक बॉडी से और वो अपनी वाइट बॉडी से, तो हम दोनों गॉड के टेंट में मिलेंगे उन बकरी के बच्चों की तरह और खूब मज़े से खेलेंगे। आफ्टर लाइफ की बात हो रही है यहाँ पर, और वहाँ पर गॉड के टेंट में उसकी सोल को उस वक्त ये आदत नहीं होगी कि वो गॉड की प्यार की, गॉड के लव की इस गर्मी को झेल सके, तो उस गर्मी से मैं उसे बचाऊंगा जब तक कि उसकी, उसकी सोल भी लायक नहीं हो जाए ये गर्मी झेलने की। और फिर मैं खड़ा होकर उसके बालों पर हाथ फेरूंगा वहाँ जाकर गॉड के टेंट में, तब शायद उसी के जैसा मैं हो जाऊंगा और वो मुझे पसंद करेगा। कहने का मतलब यहाँ पर गॉड के पास, गॉड के घर में, गॉड की नज़रों में सब बराबर होते हैं, कोई काला गोरा नहीं होता। I hope आपको ये पोएम पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।